ब्लोगबास्टर मूभी पाठान जो रियल लोकेशन पे शूट करा गया था लेकिन इस मूभी का साभी अरिस की सिक्वेंस को भीप एक स्टूडियो आई मिन ग्रिन स्किन के हेल्प से शूट किया गया थे जैसे कि मूभी का ये सिन देखिए एसार के एंड जॉन का ये फाइट सिक्वेंस को रियल में एक स्टूडियो के अंदर शूट करा गया था जहां पर आप देख साकते हैं बैक्डरॉंड पे ग्रिन काप्टा सेट करके शूट किया गया था जो एडिटिंग टाइम रिमूब करके सीजी बिल्डिंग एंड रोड लोकेशान मार्च की गई मूभी का यह वाला सिक्वेंस में काफी सारे सीजी भेपेक्स यूज किये गए थे जैसे कि ये हील वाला साभी एंभरनमेंट को सीजी के हेल्प से क्रेट की गई यहाँ पर जो चौपार दिखाय गया था वो भी 100% सीजी एंड भेपेक्स काई था यह सीजी में दिखाय गई एसरके एंड सालमान खन का साभी एक्शन सीन अलग से भेपेक्स टूडियों के अंदर शूटिंग करा गया था यहाँ पर ब्रीज के जागा पर बेसिक सेट तायर करी गई थी जो पोस्ट एडिटिंग टाइम सीजी वाला ट्रेंड एंड ब्रीज एड क्या गया था मुभी का पहला वाला सीकुन्स में एसरके का ये चौपार सीन रियल नहीं थे इस सीकुन्स में दिखाई गई साभी बिल्डिंग एड दूबाई सीटी एंभर्नमेंट को सीजी के थूपार से आने बाला सीन को ग्रीन स्क्रीन स्टूडिय की आंदर एक डामी चौपार में शूट किये गए थे एंड बाद में ये शौट को सीजी चौपार के साथ मार्स की गई पाठन मुवी का यह बला बाइक चैजी एक्सन सीकुन्स रियल लोकाशन पे शूट हुआ था आपको बात दो कि ये प्लेज साइबेरिय का फ्रोजल लेक बाइकल पे शूट कराया था ये साभी खतरनेक श साभी क्लोज अफ शौट भीपेक स्टूडियो के अंदर शूट किये गए थे इस स्रिकुन्स में जब दीपी का आइस लेयर की अंदर ठंड पानी में गिर जाती है उसी सीन की शूटिंग एक्चुल में ब्लू स्क्रीन स्टूडियो में शूट करे गई थी जो पोस्ट पानी के अंदर एसर के दीपीका को बचाय था और यह वाला सीन विल्कु ट्राइलेंड पे शूट किया गया था आप यहापे क्लियरली नोटिस कर सकते हैं जो पानी के अंदर एसर के का सभी हैर का मुवमेंट एक्चुली सीजी के थूट दिखाय गया है पाठन मुव में सालमन खन का एक कैमियो एक्चन सीन था इस सीकुन्स को भी ग्रीन स्क्रीन स्टूडियो में शूट किया गया थे इस सीकुन्स के लिए एक डामी ट्रेंड यूज करा गया था बाद में जब ट्रेंड ब्लास्ट हुआ था उसी सीकुन्स पे ब्लास्ट वाल का सीजी लोकेशन एड किया गया था पाठन मुबी का फास्ट स्स्यकुंस में काफी सब्सेसल एफेक्ट एड भेड एपेक्स यूज की गई इस स्सीकुंस पर दिखाय था एक्चॉल में यह सीजी वाला चोपार है एंड यह बोला एक्समेशिन को सीजी बिल्डिंग की अंद पर दिखा गया है हलाकि मुवी का शूटिंग के लिए सब रियल कार यूज किये गए थे लेकिन मुवी का काफी अरिस्की मोमेंट को दिखाने के लिए सीजी कार की हेल्प लेनी पड़ी थी मुवी का क्लाइमेक्स सीकेंस पे ये फ्लाइंग जैट वाला सीकेंस तो अम्विजिंग था आपको बात दूँ कि ये खत्रनक सील को पूरा स्टूडिय की अंदर शूट करे गई थी यहाँ पे फ्लाइंग जैट की जागा पे एक बेसिक फ्रेम प्लेन कापड़ा के साथ करेक्टर की बैक साइड पे सेट करके शूट किये गए थे जो पोस्ट एडिटिंग के टाइम रिमूब करके सीजी जैट मार्च कर दी गई एक्चुल में मूबी का यहाँ वाला पूरा सीक्योंस भार्चुल वीडियो गेम की तरह दिखाया गया है क्यूंकि यहाँ पे पूरा स्काई एंड हील वाला एन्भार्णमेंट भार्चुल था इवेन साभी लॉंग शोट वाला कारेक्टर्स को सीजी के थ्रू स्क्रीन पे प्रेजेंट की गई